नमस्ते। चलिए भाई, स्वागत है आप सभी का। तुरंत आप हमसे जुड़ जाइए भाई। जो अपडेट आपको चाहिए, मुझे पता है कि आपको किस चीज की अपडेट चाहिए। कुछ लोग ये कहते हैं कि अभी आप बस कीजिए, इस राजस्थान में और भी घटनाएं घटती हैं, कृपया करके आप उनको बताइए। लेकिन ये खबर कितनी महत्वपूर्ण है आज आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। IT act धारा 67 के तहत 5 साल की सजा और 10 लाख रुपए तक का जुर्माना है। मैं बात कर रहा हूं Laxmanghargh से 6 किलोमीटर दूर उस जगह की जहां पर आजकल बाबा बहुत viral हो रहे हैं। हमने पहले भी कहा आपसे कि हम यहां पर मानते हैं और जानते भी हैं कि बाबा ने जो किया वो गलत किया। हमने कल भी आपको यह बताया था कि जिस लड़के ने जो वीडियो बनाया है, जो वीडियो शूट किया गया है, वो लड़का उतना ही दोषी है जितना कि बाबा दोषी हैं। हमने आपको कई ऐसी चीजें बताई जिन चीजों के बारे में शायद आपको पता लग चुका है मैं किन चीजों की बात कर रहा हूं। गाड़ी में बाबा थे, प्लास्टर सहित थे। जब पुलिस लेके जाती है तब प्लास्टर पैरों में नहीं था। प्लास्टर उतरने में 90 दिन का कम से कम समय लगता है। यही नहीं, बाल नहीं थे और बाल आने में भी कम से कम 2 महीने का वक्त लगता है। काफी मैं कमेंट्स पढ़ रहा था तो आप लोगों के ये कमेंट्स थे, वो आपका प्यार है। आप ये कह रहे थे कि आप बाबा को बचाने का प्रयास कर रहे हैं, जबकि हम एपिसोड के शुरुआत में ही पहली बात ये रखते हैं कि जो बाबा ने किया वो गलत किया, हम बाबा के पक्ष में कतई नहीं हैं। लेकिन एक लड़की की जिंदगी खराब करने वाला अगर यूं ही सेफ तरीके से घूमता रहा तो क्या गारंटी है कि आगे आने वाली लड़की कोई और नहीं बनेगी। एक्ट 2000 की धारा 72 के तहत यह भी प्रावधान है इसके अंदर, बिना रिकॉर्डिंग, बिना इजाजत के रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। हम अच्छे से जानते हैं IT information technology, आप अच्छे से जानते हैं। सूचना का अधिकार सबको है, सूचना पाने का अधिकार सबको है, लेकिन हमारी बिना अनुमति के हम ऐसा कतई नहीं कर सकते। आपको एक केस और याद दिलाना चाहूंगा जो मेरे इस सेल फोन में है। आज आपको सेल फोन का वो हिस्सा बता रहा हूं जो शायद आपने आज से पहले कभी नहीं देखा। और आप लोगों के कमेंट्स बहुत अजीबोगरीब आते हैं, हम उनको प्यार भी देते हैं, लेकिन कई बार ऐसे कमेंट्स आते हैं जिनकी वजह से हमें काफ़ी हंसी आती है और उन कमेंट्स को हम गंभीरता से लेते हैं। तो आज भी ऐसे ही आपके कमेंट्स पढ़ने का मन किया तो वो कमेंट्स मैं पढ़ूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये चीज़ आप नोट करेंगे, आपकी डिस्प्ले पर भी चल रहा है ये, कि यूपी के मदरसे में 12 साल की बच्ची से दुष्कर्म, मौलवी ने बनाया बंधक, अब केस दर्ज। वो केस आपको अच्छे से याद होगा। ये केस क्यों याद दिला-, दिलवा रहा हूं, क्योंकि एनडीटीवी ने इसको प्रमुखता से उठाया था।
और आप ये देख सकते हैं, ये मेरे स्क्रीन पे, और लगातार जो न्यूज़ चैनल्स होते हैं वो उठाते ही रहते हैं। ये भी एक प्रमुखता ध्यान देने वाला केस था, शायद आप लोगों को कुछ याद आया होगा। ऐसे न जाने कितने केस है जो मैं आपको बता सकता हूं अपने भारत के अंदर। चलिए अब बात करते हैं आपकी कमेंट्स की। आपकी कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहता है। अगर आप कोई भी कमेंट्स करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। हम यहां पर कमेंट्स आपकी अब ले रहे हैं, जो आपने कल किया कमेंट्स, आपके सारे कमेंट्स का हम उत्तर देने की कोशिश करते हैं। एक कमेंट्स है, प्रीति सेन नाम से कमेंट किया है, वरना पता नहीं और क्या क्या होता हमारे मंदिर में। ओए वीडियो बनाने वाले को भगवान ने सद्बुद्धि दी है ताकि सच सामने आए, बाकी उसकी गलती इतनी है कि उसने वीडियो का फायदा उठा लिया और कुछ नहीं। मानते हैं हम जिसने वीडियो बनाया वो सही था, लेकिन क्या उसको पब्लिश करना सही था? आप भी मुझे एक लड़की लग रही हैं, आप जरा खुद सोचिए कि अगर हम एक बहन और एक बेटी के बारे में नहीं सोचेंगे तो कौन सोचेगा? सोचिएगा जरूर, सोचने वाला विषय है। हमने ये कतई नहीं कहा कि उस व्यक्ति ने गलत काम किया है, उस व्यक्ति ने अच्छा काम किया है, एक ढोंगी को अपने कपड़ों से बाहर लाने का काम किया है। लेकिन वो वीडियो पुलिस प्रशासन को बता सकता था, एक छोटी सी पंचायत नियुक्त करके गांव वाले मुखिया को बता सकता था। उस मंदिर में 80 साल के एक ऐसे संत हैं जिन संत की महिमा लाखों लोग गाते हैं, उनके सजदा में अपना सर झुकाते हैं, उन बाबा को बताते हैं। अगर वो एक्शन नहीं लेते इसके बाद वो गांव वालों के पास जाते हैं, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया तो वहां से समस्या का समाधान हो सकता था। लेकिन इस तरीके से ब्लैकमेल करना और 2-3 महीने अपने पास वीडियो रखना और उसके बाद में इसको सर्कुलेट करना, ये कानूनन अपराध है, कानूनन जुर्म है। अभी एक कमेंट्स और है, ये कमेंट्स बहुत ही शानदार कमेंट्स है। विजय इंदौरिया नाम के, विजय इंदौरिया नाम से ये कमेंट्स है कि महेंद्र नाथ 100% खरा सोना है। पूज्य महेंद्र नाथ के खराब स्वास्थ्य और वयोवृद्धता का फायदा उठाया है इस सेवादार ने। भगवा पहनने से कोई नाथ नहीं बनता। आप मुझे बताएं कि इस तेजाराम सेवादार ने किससे दीक्षा ली, कौन से धूणे पर तपे हैं, बताएं साफ साफ। जाहिर होता है यह सेवादार अपने मन में मठाधीश बना था। हमारे नाथ जी महाराज तो राजस्थान के कोहिनूर है, जैसे महेंद्र नाथ जी, विकास नाथ जी, ओम नाथ जी, गुलाब नाथ जी, आनंद गिरी जी, दिनेश गिरी जी, शैलेंद्र नाथ जी और बहुत ही नाथ हैं जो महाराज हैं, इनका नाम लिखना संभव नहीं है। सभी नाथों को प्रणाम। जय नाथ जी की आदेश नाथ संप्रदाय हिंदुस्तान का गौरव है। भेड़िए को गंगा जी से स्नान करने से गाय नहीं बनता, कान में कुंडल और भगवा पहनने से कोई नाथ नहीं बनता। क्यों इन सही शिव स्वरूपों स्वरूप नाथों को बदनाम करते जा रहे हो, जो अपना सब कुछ छोड़कर दिन रात सनातन संस्कृति की रखवाली करते हैं। जय जय नाथ, जय जय आदेश। ये भाई साहब का कमेंट था, बहुत लंबा चौड़ा कमेंट था, लेकिन जो बातें लिखी वो बातें हम इनसे अग्री करते हैं, शत प्रतिशत अग्री करते हैं कि इन्होंने जो लिखा वो सही लिखा। अब एक कमेंट आया है पास सैनिका P S A N S I, ऐसा पंसी पंसी करके है। सुदेश भाई साहब, आप उस लड़की की बात कर रहे हो जो लड़का, उसका क्या होगा? भाई लड़के का मैं आपको बता चुका हूं, नहीं बता रहा तो दोबारा बता रहा हूं। बाबा पर और उस लड़के पर F.I.R दर्ज हो गई है, कानून का शिकंजा कस दिया गया है। अब कानून का काम है, कोर्ट का काम है उनको सजा देना, मेरा और आपका काम नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ इस मुद्दे को उठा सकते हैं और किसी पीड़ित की आवाज को दबा नहीं सकते, ये हमारा भी अधिकार नहीं है। अगर कोई दबाने की कोशिश करता है तो वो गलत बात है, कानून भी अपना सही काम करेगा, हमें ऐसी उम्मीद है। जी हाँ। अब एक कमेंट्स और आई है, अरविंद सानी के नाम से है। आपके अनुसार जैसे हमारे अनुसार उसे लड़की की जिंदगी खराब हो गई, उसे देखकर अन्य लड़की भी अपनी भविष्य के प्रति सचेत रहेगी। मैं चाहता हूं हमारे देश में भी सऊदी अरब जैसा कानून बने, जो भी जुल्म करे उसे फांसी मिले और फिर देखना एक दिन गलत करने से पहले सोचने लगेंगे। ये इन्होंने बहुत ही अच्छी बात लिखी है, बहुत ही शानदार बात लिखी है। अब कुछ लोग ये हैं जो आ, बहुत ही शानदार कमेंट्स करते हैं, कुछ ऐसी कमेंट्स होती है जो दिल तोड़ देती है हमारा। सबने मतलब ऐसी कमेंट्स हम पे ही कुछ लोग आरोप लगा देते हैं कि एक जैसे कमेंट है महालक्ष्मी, महालक्ष्मी का कमेंट है कि आप ज़्यादा समझदार हैं, आप बताने का प्रयास करें कि प्रूफ कैसे दी जाती है, आप बिक चुके हैं शायद बाबा के पास। देखिए ये अनर्गल बातें हैं और इससे हमें कोई फर्क पड़ता नहीं है, लेकिन आप सभी का प्यार और आप सभी का हमारे प्रति देखना, ये हमें सौभाग्यशाली मानते हैं खुद को कि आप इतना प्यार दे रहे हैं। चलिए हम आते हैं अपडेट पर। अब अपडेट ये है कि F.I.R सूत्रों के हवाले से खबर है कि परसों ही दर्ज हो गई थी, लेकिन बाहर सूचना नहीं आई थी। हमने F.I.R कॉपी लेने की कोशिश की लेकिन मिली नहीं है। उम्मीद है कि कल वो कॉपी आपको मैं बताऊंगा, और अगर आपके पास कॉपी है तो आप हमारे निम्न नंबरों पर कृपया करके उस कॉपी को हमें भेज सकते हैं, हम उसका एनालिसिस करेंगे। जाहिर सी बात है, सीधी सी बात है कि अब जो भी फैसला लिया गया है वो फैसला उस लड़के के हित में नहीं है, उस बाबा के भी हित में नहीं है। ये सर्कुलेट होना ये बहुत ज़रूरी था और इस घटना को बार बार उठाने का मकसद ये है कि आने वाले भविष्य में ऐसी हजारों बहन बेटियां सुरक्षित रह सके जिन बहन बेटियों का आगे पीछे कोई नहीं होता। दो दिन तक F.I.R दर्ज नहीं होती, दो दिन मीडिया का प्रभाव और सोशल मीडिया पर खबरें प्रकाशित होना, आप लोगों का प्यार मिलना, आप लोगों का दबाव मिलना, इसके कारण कोई ना कोई एक निकल के आया जिसने पीड़ित परिवार को सहयोग दिया और वो निकल करके सामने आए और बिना किसी डर से उन्होंने F.I.R दर्ज करवाई है। अब कानून अपना काम करेगा और जब कानून अपडेट लाता है तो बहुत तगड़ी अपडेट लाता है। उम्मीद करते हैं कि अब इस कहानी का जो किस्सा है वो कल तक समाप्त हो जाएगा। हालांकि ये भारत है और भारत में बीसों साल चक्कर काटने के बाद में भी कोई सजा का प्रावधान होता है या नहीं। कुछ ऐसे जो अपराधी होते हैं वो जेल में ही उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है और वो इस इंतज़ार में बैठे रहते हैं कि उनकी ज़मानत कब होगी, उनको कानून से राह कब मिलेगी। ऐसे भी बहुत केस है, ऐसे किस्से और कहानियाँ मैं लेके आता रहूँगा आपके लिए जिनकी जेल में ज़िंदगियाँ ख़त्म हो गई लेकिन उनको इंसाफ नहीं मिला। कुछ बेकसूर लोग भी फंस जाते हैं, उनका भी कानून है जो धीरे धीरे लचीला है लेकिन बहुत तगड़ा है और सिस्टम से काम करता है। उम्मीद है कि आप अच्छे से समझ चुके हैं कि जो मैं समझाना चाह रहा हूं आपको कि अभी तक की पिक्चर की अपडेट ये है। आपके पास क्या अपडेट है अगर शेयर करना चाहें तो आप इस नंबर पे शेयर कर सकते हैं और अगर F.I.R कॉपी है तो भी आप हमें भेज सकते हैं। अपनी कहानी और किस्से और ऐसी वारदात हमें यहाँ भेजते रहें, हम आपकी आवाज़ को प्रमुखता से उठाते रहेंगे। बहुत बहुत आभार, यूं ही कमेंट्स करते रहें। आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।